हेलो फ्रेंड्स में आपका स्वागत है आज हम इस तरह का निटिंग पैटर्म बनाएंगे आप इसे जैंट स्वेटर लेडिस कार्डिगन या फिर बच्चों के स्वेटर पर भी इसे डाल सकते हैं यह देखिए यह इसकी बैक साइड इसमें जो हमने फंदे लेने हैं स्टाट में यह हमने पांच के मुल्टिपल के हिसाब से लेने हैं यह देखे शुरू में यह एक सीधा यह दूसरा सीधा यह तीन तीन यहां पर सीधे दिखाई देते हैं और दो हमने उल्टे डाले हैं तो पांच से हमा तो 5 के हिसाब से हमने multiple के हिसाब से हमने फंदे लेने है और 4 हमने extra लेने है जैसे यहां पर मैंने लिखा है 5, 5, 5 और 4 हमने उसके extra लेने है चार जो हमने लेने है वो एक तो हम यह शुरू में सीधा निकाल लेते हैं एक हम यहां last में बिना बुने उतार लेते हैं तो यह 2 हो कि दो हमने शुरू में यह उल्टे लेने हैं तो चार इसलिए हमने अक्स्टा लेने हैं जैसे अगर हम 1,2,3,4 हम बनाते हैं रो तो चार को हम 5 से मुल्टिप्लाइ करें तो यह 20 होगे 20 और 4 हम अक्स्टा लेंगे तो 24 हो जाएंगे तो इस हिसाव से मैंने यहाँ पर 24 फंदे डाल लिये हैं 24 और इसके लिए मैंने यह 9 नंबर नीडल ली है 9 नंबर पहला पंदा हम बिना बुने उतार लेंगे यह सीधी साइड है ऐसे हमने उतार लिये धागा आगे करेंगे दो हम उल्टे बनाएंगे फंदे एक दो धागा दूसरी तरफ ले जाएंगे तीन हम सीधे बनाएंगे एक दो तीन धागा आगे करेंगे दो उल्टे बनाएंगे धागया दूसरी तरफ ले जाएंगे और तीन हम सीधे बनाएंगे तो इसी तरह से रोग कम्प्लीट करेंगे दो उल्टे बनाएंगे तीन सीधे बनाएंगे तो लास्ट में आकर हमने दो उल्टे बनाने हैं यह देखिए यह दो उल्टे बनाएं हमने और ये राइट sEMAट है सीधी साइड तो लास्ट वला फंदा हमने सीधा बुन लेना है तो दूसरी सलाई में ये रोंग साइड है तो उल्टी साइड है तो पहला फंदा हम इस तरह से उतार लेंगे धागा आगे करेंगे जिन फंदों को हमने सीधा बुना है उन्हें हम उल्टा बुनेंगे और जिने हमने उल्टा बुना है उन्हें सीधा बुनेंगे तो यहाँ पर लास्ट फंदे मेरे पास दो उल्टे थे यहाँ पर हमने सीधा बुनेंगे दो सीधे बुनेंगे तीन हम उल्टे बनेंगे, दो सीधे बनाएंगे, तीन उल्टे बनाएंगे, तो यह इस तरह से आएगा, दो सीधे, तीन उल्टे, लास्ट में यह देखे, दो हमने सीधे बनाएं, और धाका आगे करेंगे, और यह उल्टी साइड है, तो हम उल्टा फंदा लास्ट बनेंगे, अगर यह सीधी साइड होगी, तो लास्ट बना सीधे बनेंगे, तो इसके बाद थर्ड और फूर्थ रोर सेम रिपीट होगी इसी तरह से बनाएंगे हम पहला फंदा हम बिना बुने निकालेंगे एक उल्टा, दो उल्टा, धाका आगे तीन हमने सीधे बनाए लास्ट में आगे हम दो हमने उल्टे बनाए, धाका आगे करेंगे यह सीधी साइड है, तो लास्ट पंदा हम सीधा बनाएंगे तो यह थर्ड रो आगे, फूर्थ रो हम सेकेंड रो की तरह बनाएंगे इसे हमने ऐसे निकाल लिया दो सीधे, तीन उल्टे तीन उल्टे, धाका आगे ले जाएंगे और फिर दो सीधे बनाएंगे लास्ट में जाकर हमने दो सीधे बनाए, धाका आगे करेंगे और यह उल्टा बनाएंगे, तो चार सलाहियां होगी, चार सलाहियों को ही यह पैटरन है अब हमने यह जो लूप हमने बनाया है यह देखिए अब हम यह लूप बनाएंगे, यह दोनों साइड आया है यह देखिए इस तरह से पहला फंदा हम निकाल लेंगे इसी तरह से, दो उल्टे बनाएंगे, एक, दो, धाका दूसरी तरफ ले जाएंगे तो अब हमने यह तीन है हमारे पास फंदे, जो सेंटर वाला है सीधा फंदा, इसके आप देखिए यहाँ पर यह पहला यह दूसरा यह तीसरा बीच में यह धागा दिखाई देता है तो धागे को गिनी आप एक पहला धागा है दूसरा तीसरा तीसरे के नीचे हमने नीडर डालनी है और इस तरह से सीधा बना लेना है तो यह इस तरह से लंबा आ जाएगा फंदा हमारे पास इसे हमन यासे छोटा करके नहीं बनाना, थोड़ा ऐसे खीच लेंगे तो यह लंबा हो जाएगा, इसके बाद हमने यह तीन सीधे हैं, तीनों का सीधा बना लेंगे, एक, दो, तीन, और तीन बनाने के बाद सेम प्लेस पर जहां पर हमने पहले लूप बनाया है, वहीं पर हम नीडल यहां पर एक और बना लेंगे लूप, तो यह लूप थोड़ा छोटा नहीं रहना चाहिए, इसे थोड़ा सा आप ऐसे खीच के ठीक कर दें, दुनों की लेंथ एक जैसी होनी चाहिए, धागा आगे ले जाएंगे, दो उल्टे बनाएंगे, फिर से देखिए, यह जो हमार उसके नीचे आप देखे, यह वह एक दगा है, सैंटर में, यह दिखाई देता है, फिर यह दूसरा है, फिर यह थर्ड है, थर्ड के नीचे हमने नीडल डालकर हमने इसे लंबा फंदा बनाना है, फिर से यह तीन हम सीधे बनाएंगे, एक, दो, तीन, सेम प्लेस पर जहां हमने बनाया है वहीं पर नीडल डालेंगे और एक बड़ा लूप बनाएंगे तो यह देखिए यह लंबा है यह थोड़ा छोटा है लूप थोड़ा सा इसे ऐसे हम बराबर कर लेंगे थोड़ा सा खींच के आपने उसे बराबर कर लेना है ताकि दुन्नों की लेंथ एक जैसी हो फिर वही सेंटर वाला फंदा ये एक, ये दो और ये तीन तीन के नीचे हम यहाँ पर नीडल डाल कर फंदा बनाएंगे तो ये लंबा हो गया फंदा, इसके बाद तीन सीधे हैं, तीन सीधे बनाएंगे सेम प्लेस फर फिर से बनाएंगे इसे थोड़ा सा हम ऐसे नीडल से खींच के बराबर कर देंगे छोटा बड़ा फंदा नहीं होना चाहिए, दो उल्टे बनाएंगे और लास तक इसी तरह से बनाएंगे, लास फंदा हम सीधा बनाएंगे तो ये इस तरह से हमारी सलाई कंप्लेट हो गई रॉंग साइड है, पहला फंदा हम बिना बुने निकाल लेंगे फिर दो सीधे हैं, दो सीधे बनाएंगे, एक, दो धागा आगे ले जाएंगे यह जो हमने लूप बनाये था यह देखें यह यहां से दिखाई देता है इसे हमने ऐसे ही यह देखें ऐसे निकाल लेंगे बिना बने फिर नेक्स हमने तीन उल्टे बनाने है फिर यह लूप आगया इसको हमने फिर से ऐसे निकाल लेना है उल्टी साइड से धागा आगे ले जाएंगे दो सीधे बनाएंगे धागा इस तरफ तो फिर से हम ये लूप लूप को हमने बनाना नहीं है इसे हमने ऐसे ही निकाल लेना है फिर हम तीन उल्टे बनाएंगे एक, दो, तीन फिर यह देखे लिए यह लूप आ गया लूप को हमने ऐसे निकाल लिया धागा दूसरी तरफ दो सीधे धागा आगे करेंगे तो इसी तरह से यलास तक बनेगा जो रोंग साइड है उसमें हमने लूप को बनाना नहीं है, बुर्णा नहीं है इसे हमने ऐसे ही निकाल लेना है दो सीधे बनाएंगे धागा आगे करेंगे और उल्टा बनाएंगे अब पहला फंदा हम बिना बुने निकाल लेंगे उसके बाद दो उल्टा बनाएंगे धागा दूसरी तरफ ले जाएंगे अब हमने ये जो दो लूप हैं इन्हें हमने यहां से इसे हम इस तरह से उठा लेंगे और ऐसे घुमा देंगे अब हमने इसे और पीछे वाला जो है पहला सीधा फंदा है इन दोनों को लेकर हम एक बना देंगे फिर नेक्स सीधा हम बना लेंगे सेकंड सीधा था जो तीन हमारे पार सीधे थे एक हमने लूप के साथ बनाया एक हमने वैसे बना लिया अब हमने ये थर्ड ये थर्ड ये सीधा है और ये साथ में लूप है तो इन दोनों को इकठे लेकर ऐसे हमने बनाना है धागा आगे करेंगे दो उल्टे बनाएंगे फिर से देखिए धागा हम दूसरी तरफ लेगे यह जो पहला लूप है बड़े वाला इसे हमने ऐसे पकड़ के ऐसे घुमा लेना है और जो पीछे सीधा पंदा है उसको साथ लेकर ऐसे हमने दो का एक कर दिया फिर हमने सीधा बना लिया और यह जो लूप है हमारे पास यह इसको हमने नहीं गुमाना हमने शुरू वाला गुमाना है और पीछे जो इसके लूप है वो हमने नहीं गुमाना उसे हम इसी तरह से बनाएंगे यह देखिए फिर हम दो उल्टे बनाएंगे, धागा दूसरी तरफ ले जाएंगे, इसे गूमा लेंगे, यह वाला लूप है, इसे इसके साथ लेकर हमने ऐसे बनाना है, तो लास्ट फंदा हम, यह सीधी साइड है, लास्ट सीधा बनेंगे, तो लास्ट फंदा हमने सीधा बना लेना, इसके बाद हमने सीधा बनानी है, जो हम सेकिंड रो बनाते हैं, पहला फंदा हमने बिना बुने उतार लिया, दो सीधे बनाएंगे, तीन उल्टे बनाएंगे, एक, दो, तीन, धांगा दूसरी तरफ, तो यह रोग कम्प्लीट होगे मेरी रोंग साइड से, अब हमने यह फिर से लूप वाली रोग बनानी है, पहला फंदा हमने निकाल लिया, धांगा आगे करेंगे, दो, उल्टे बनाएंगे, धांगा दूसरी तरफ ले जाएंगे, तो अब हमने यहां से देखे, यह बीच में धांगे दिखाई देते हैं, जो सेंटर वाला जो सीधा फंदा है, तो इसको हमने पहला मानना है, यह एक, दो, और तीन, तीन के नीचे, यहां पर हम ऐसे लूप बना लेंगे, लूप का ऐसे लंबा कर लेंगे, खींच के, इसक दो, तीन, और फिर सेम प्लेस पर जहां पर हमने यह देखे, यह लूप बनाया है, उसी जगा पर हमने फिर से एक और बनाना है, तो यह देखे, यह लंपा है, यह छोटा है, इसे हमने ऐसे नीडल से, सलाई से थोड़ा ऐसे बढ़ा कर लेना है, फिर दो उल्टे देखे, एक, दो, तीन, थर्ड के नीचे हमने लूप बनाना है, फिर तीन सीधे बनाएंगे, एक, दो, तीन, और फिर से हम सेम प्लेस पर लूप बनाएंगे, धागा आगे, एक, दो, फिर से हम थर्ड, ये देखे, एक, दो, तीन, थर्ड में हमने फिर से लूप बनाना है, और लास्ट ये राइट साइड है, तो लास्ट फंदा हम सीधा बनाएंगे, तो ये रोग कम्प्लीट हो गई, इसके बाद हमने ये ही कंटिन्यू करना है, ये रोग साइड हम जो रोग बनाएंगे, ये हम पहले बना चुके हैं, तो पहला फंदा हमने बिना बुने निकाल लिया, फिर हम दो सीधे बनाएंगे, धागा आगे करेंगे, तो वही आगी रपीट हो गई, ये हमने लूप निकाल लेना है, इसी तरह से बिना बनाएंगे, फिर से हम ये लूप है, इसे भी हमने ऐसे बिना बुने निकाल लेना है, धागा आगे ले जाएंगे, दो सीधे बनाएंगे, फिर से ये लूप आगया, लूप को हमने बिना बुने निकाल लेना है, उसके बाद हमने तीन उल्टे बनाने है, फिर इसे निकाल लेंगे, तो और अब हम लूप को साथ साथ अड़जस्ट करते जाएंगे जो हमने दो लूप बनाए है सेम रपीट होगा जो हमने इस रो में बनाया है पहला फंदा हमने बिन बने उतार लिया दो उल्टे बनाएंगे धागा दूसरी तरफ ले जाएंगे यह लूप को हम पकड़के ऐसे लेंगे और जो इसके पीछे पंदा है सीधा उसको साथ लेकर हमने दो तरह सीधा taraf को साफ तो लास हम फंदा सीधा बनाएंगे, रो कम्प्लीट हो गई, इसके बाद दो हम सीधे बनाएंगे, तीन हम उल्टे बनाएंगे, पहला फंदा हम बीना बने निकाल लेंगे, इसके बाद दो सीधे और तीन उल्टे, तो रोंग साइट से रो कम्प्लीट हो गई, यह इस तरह स बना अब फिर से हम यह लूप वाली रो बनाएगे इसी तरह से यह बनता जाएगा मैं आपको एक बर फिर से शुरू करके बता देती हूँ दो हमने उल्टे बनाए अब यह आगे हमारे पास सेंटर वाला जो फंदा है एक यह दो और यह तीन तीन के नीचे हमने लूप बनाना है फिर तीन हम सीधे बना लेंगे और यही पर हम सेम प्लेस पर फिर से लूप बनाएगे पीछे वाला लूप थोड़ा खींच के बरापर कर लेंगे फिर दो उल्टे बनाएगे तो सेम इसी तरह से यह पैटर्न बनता जाएगा तो यह पैटर्न कुछ इस तरह से दिखाई देगा यह देखिए आशा करती हूँ यह पैटर्न आपको पसंद आएगा अगर यह आपको अच्छा लगए तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए थाइंक यू